नमस्कार, अधिकार एक्सप्रेस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी। यदि आप पढ़े लिखे हैं तथा किसी विश्वविद्यालय या कॉलेज से आपने स्नातक या परास्नातक यानी ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट की शिक्षा प्राप्त की है, या फिर आप किसी विश्वविद्यालय या कॉलेज में वर्तमान समय में पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप रजिस्ट्रार यानी कुल सचिव को अवश्य जानते होंगे। साथ ही यह भी जानते होंगे कि उसकी विश्वविद्यालय के प्रशासन में क्या भूमिका होती है। हालांकि यह भी हो सकता है कि अभी भी कई लोगों को पता ही नहीं हो कि रजिस्ट्रार यानी कुल सचिव कौन होता है, उसके अधिकार एवं दायित्व क्या होते हैं तथा उसकी योग्यता क्या होती है। चलिए हम आपको बताते हैं। चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि विश्वविद्यालय का रजिस्ट्रार यानी कुल सचिव कौन होता है। किसी भी विश्वविद्यालय में कार्यरत रजिस्ट्रार को हिंदी में कुल सचिव के नाम से संबोधित किया जाता है। कुल सचिव विश्वविद्यालय का राजपत्रित एवं मुख्य प्रशासनिक अधिकारी होता है। यह शिक्षा विभाग के अंतर्गत एक गैर शैक्षणिक यानी नॉन एकेडमिक अधिकारी होता है। कुल सचिव एक पूर्णकालिक वेतन भोगी अधिकारी होता है जो सीधे कुलपति यानी वाइस चांसलर के अधीक्षण, निर्देशन एवं नियंत्रण में कार्य करता है। यह सीनेट प्रबंधन परिषद, शैक्षणिक परिषद एवं ऐसे अन्य प्राधिकरणों, निकायों और समितियों के सचिव के रूप में कार्य करता है। कुल सचिव विश्वविद्यालय के शिक्षकों, गैर अवकाश शैक्षणिक कर्मचारियों एवं सहायक कुल सचिव के रैंक के अधिकारियों तथा उनके समकक्ष या उससे ऊपर के पदों को धारण करने वाले अन्य अधिकारियों की नियुक्ति एवं अनुशासनात्मक प्राधिकारी होता है। विश्वविद्यालय में कुल सचिव की नियुक्ति पाँच वर्ष की अवधि के लिए की जाती है। हालांकि कुल सचिव को एक विश्वविद्यालय से दूसरे विश्वविद्यालय में स्थानांतरित किया जा सकता है। कुल सचिव यदि चाहे तो एक और अवधि यानी पाँच वर्ष के लिए भी नियुक्ति के लिए पात्र हो सकता है। एक कुल सचिव को वेतनमान सैंतीस हजार चार सौ से सड़सठ हजार जबकि ग्रेड पे दस हजार रुपये मिलता है। इसके अलावा इनको मूल वेतन के साथ कई भत्ते भी दिए जाते हैं। अब चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि कुल सचिव यानी रजिस्ट्रार के अधिकार एवं दायित्व क्या होते हैं। किसी भी विश्वविद्यालय में कार्यरत एक अच्छा कुल सचिव उसे कहा जाता है जिसमें उत्कृष्ट संगठनात्मक कौशल के साथ ही अपने संगठन की आवश्यकताओं के आधार पर छात्र रिकॉर्ड रखने के लिए डेटाबेस एवं विभिन्न कार्यक्रमों के साथ काम करने के लिए अच्छा कंप्यूटर कौशल होता है।
विश्वविद्यालय में कार्यरत एक कुल सचिव यानी रजिस्ट्रार नामांकन, ग्रेड एवं डिग्री सहित छात्र रिकॉर्ड को बनाए रखने तथा प्रबंधित करने के लिए जिम्मेदार यानी उत्तरदायी होता है तथा कक्षाओं, प्रतिलेखों यानी ट्रांसक्रिप्ट एवं अन्य शैक्षणिक दस्तावेजों के लिए पंजीकरण के कार्य को भी संभालता है। इसके अतिरिक्त कक्षाओं की अनुसूची की देखरेख एवं शैक्षणिक कैलेंडर के प्रबंधन के लिए जिम्मेदार होता है। हालांकि वह कुछ मामलों में रजिस्ट्रार नए छात्रों के लिए प्रवेश प्रक्रिया की देखरेख के लिए भी उत्तरदायी हो सकता है। वह छात्रों के रिकॉर्ड के साथ ही पाठ्यक्रम डेटा रखता है, जिसमें छात्रों को शेड्यूल करने या कक्षाओं के लिए पंजीकरण करना शामिल होता है। विश्वविद्यालय के अभिलेखों, सामान्य मुद्रा तथा ऐसी अन्य संपत्ति का भी अभिरक्षक होता है। इसके अतिरिक्त विश्वविद्यालय के कुलपति द्वारा अनुमोदित कार्यक्रम के अनुसार विश्वविद्यालय में चुनाव कराता है। प्राधिकरण, निकायों या समितियों द्वारा अनुमोदित विधियों, अध्यादेशों एवं विनियमों की पुस्तिका तैयार तथा अद्यतन यानी अपडेट करता है तथा समय-समय पर उन्हें विश्वविद्यालय के अधिकारियों एवं अधिकारियों के सभी संबंधित सदस्यों को उपलब्ध कराता है। विश्वविद्यालय के प्रशासन में सुधार के संबंध में शिकायत एवं सुझाव प्राप्त करता है तथा उन पर उचित कार्रवाई पर विचार भी करता है तथा ऐसी अन्य शक्तियों का प्रयोग करता है तथा ऐसे अन्य कर्तव्यों का पालन करता है जो कुलपति द्वारा समय-समय पर उसे सौंपा जाता है। रजिस्ट्रार के पास प्रबंधन बोर्ड के आदेश में निर्दिष्ट यानी स्पेसिफाइड शिक्षकों एवं शैक्षणिक कर्मचारियों को छोड़कर ऐसे कर्मचारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने की शक्ति होती है। हालांकि कुलसचिव के किसी भी दंड, निलंबन, चेतावनी, निंदा, वेतन बढ़ोतरी को रोकने के किसी भी आदेश के विरुद्ध कुलपति से अपील की जा सकती है। कुल सचिव के पास विश्वविद्यालय की ओर से समझौता करने, दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने एवं प्रमाणिक रिकॉर्ड दर्ज करने की शक्ति होती है। वह अभिलेखों, सामान्य मोहर तथा विश्वविद्यालय की ऐसी अन्य संपत्ति का संरक्षक होता है जिसे प्रबंधन बोर्ड उसके प्रभारों के लिए प्रतिबद्ध यानी कमिटेड करता है। प्रबंधन बोर्ड, शैक्षणिक परिषद, योजना बोर्ड, भवन समिति की बैठक बुलाने के लिए सभी को नोटिस जारी करता है। वह प्रबंधन बोर्ड, शैक्षणिक परिषद, योजना बोर्ड और अध्यक्ष निविदा तथा खरीद समिति के पदेन सचिव होता है। विश्वविद्यालय के आधिकारिक पत्राचार का संचालन करता है तथा विश्वविद्यालय के उचित निवेश को बनाए रखता है। विश्वविद्यालय द्वारा या उसके विरुद्ध मुकदमे या कार्रवाई में विश्वविद्यालय का प्रतिनिधित्व करता है। अटॉर्नी की शक्तियों पर हस्ताक्षर करता है। वह तर्कों को सत्यापित करता है या इस उद्देश्य के लिए अपने प्रतिनिधि को प्रतिनियुक्त करता है। कुलपति एवं प्रतिकुलपति को परीक्षा के संचालन और परिणामों के प्रकाशन के संबंध में उनके कर्तव्यों के निर्वहन में सहायता करता है तथा घटक यानी पूरक महाविद्यालयों एवं विश्वविद्यालय के विभाग के अलावा अन्य से संबद्ध संस्थानों को उचित कामकाज की देखभाल करता है एवं कुलपति को रिपोर्ट करता है।
अब चलिए हम आपको बताते हैं कि कुल सचिव यानी रजिस्ट्रार के पद के लिए योग्यता क्या होती है। आपको बता दें कि यूजीसी ने कुल सचिव पद पर सीधी भर्ती के लिए कुछ न्यूनतम योग्यताएं निर्धारित की हैं, जैसे इस पद के लिए अभ्यर्थी की आयु सीमा 55 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। उसे कम से कम 55 प्रतिशत अंकों के साथ मास्टर डिग्री यानी परास्नातक या ग्रेडिंग प्रणाली का पालन करने वाले बिंदु पैमाने में समकक्ष ग्रेड होना चाहिए तथा शैक्षणिक स्तर 11 तथा उससे ऊपर के सहायक प्रोफेसर यानी प्राध्यापक के रूप में कम से कम 15 वर्ष का अनुभव या शैक्षणिक स्तर 12 एवं उससे ऊपर के शैक्षणिक प्रशासन में 3 साल के अनुभव के साथ एसोसिएट प्रोफेसर के रूप में 8 साल की सेवा या अनुसंधान प्रतिष्ठान या उच्च शिक्षा के अन्य संस्थानों में तुलनीय अनुभव या 15 वर्ष का प्रशासनिक अनुभव जिसमें 8 वर्ष डिप्टी रजिस्ट्रार या समकक्ष पद के रूप में होना चाहिए। हालांकि इसके अतिरिक्त पर्याप्त वरिष्ठता वाले आईएएस एवं आईपीएस अधिकारियों को भी विश्वविद्यालय के कुल सचिव के रूप में तैनात किया जाता है, क्योंकि आईएएस एवं आईपीएस अधिकारियों के पास मानव संसाधन प्रबंधन सहित पर्याप्त प्रशासनिक अनुभव होता है। आपको बता दें कि कुल सचिव को 5 वर्ष की अवधि के लिए या 12 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक जो भी पहले हो तक के लिए नियुक्त किया जाता है। यह नियुक्ति कुलपति द्वारा इस प्रयोजन के लिए गठित चयन समिति की सिफारिश के आधार पर की जाती है। मुझे आशा है कि कुल सचिव यानी रजिस्ट्रार के विषय में अब तक दी गई जानकारियों से आपको लाभ अवश्य हुआ होगा। जहां तक कुल सचिव की भूमिका का प्रश्न है तो विश्वविद्यालय के मुख्य प्रशासनिक अधिकारी के रूप में कुल सचिव बड़ी कुशलता से छात्रों का रिकॉर्ड रखने से लेकर डेटाबेस एवं विभिन्न कार्यक्रमों को पूरा करने आदि का कार्य करते हैं। लेकिन परेशानी की बात यह है कि कई विश्वविद्यालयों में ऐसे भी कुल सचिव हैं जो घूसखोरी से बाज नहीं आते। इन पर आरोप है कि ये घूस लेकर छात्रों की परीक्षाओं में गड़बड़ी कराते हैं। इतना ही नहीं, बिना घूस के विश्वविद्यालय में होने वाले कार्यों के बिलों को पास तक नहीं करते हैं, जो बहुत ही शर्मनाक है। ऐसे भ्रष्ट लोगों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। अब यदि आपके मन में इस विषय से जुड़ा कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद।